ओम शांति। ये प्यारे बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए महावाक्यों का रिवाइज्ड कोर्स है। मुरली की ओरिजिनल डेट है 6 मार्च 1997। मुरली का सार है शिव जयन्ती की गिफ्ट मेहनत को छोड़ मोहब्बत के झूले में झूलो। बाबा कहते हैं वैसे तो बच्चे बहुत गिफ्ट बाबा को भेजते हैं, लेकिन शिव जयंती पर, अभी शिव जयंती आ रही है ना, तो शिव जयंती के उपलक्ष्य पर बाबा को क्या गिफ्ट चाहिए कि बच्चे मेहनत करना छोड़े। मोहब्बत में मेहनत नहीं होती, तो हर कर्तव्य, चाहे श्रीमत पालन का चाहे सेवा का, कैसे करें, मोहब्बत के झूले में झूलते हुए करें। आज स्वयं शिव पिता अपने चारों ओर के आए हुए बच्चों से अपनी जयंती मनाने आए हैं। बच्चे पहुँचे हैं शिव जयंती पर, तो बाबा भी जयंती मनाने बच्चों के पास आए हैं। कितना बच्चों का भाग्य है जो स्वयं बाप मिलने और मनाने आए हैं। दुनिया में तो है ना, बाप की मूर्ति रखकर याचना करते रहते हैं, और यहाँ तो बाप स्वयं परमधाम से आए हैं मिलने भी और बच्चों के साथ जयंती मनाने, क्योंकि बाप का बर्थडे सो बच्चों का भी बर्थडे है। दुनिया वाले तो पुकारते रहते हैं, आओ, कब आएंगे, किस रूप में आएंगे, आह्वान करते रहते हैं, और आप बच्चों से स्वयं बाप मनाने के लिए आए हैं। बाबा कहते हैं वो तो आह्वान कर रहे हैं और हम यहाँ बाबा के साथ मिलन मना रहे हैं। ऐसा विचित्र दृश्य कभी स्वप्न में भी नहीं सोचा होगा, लेकिन आज साकार रूप में मनाने के लिए भाग भाग कर पहुंच गए हो, है ना। विचार करो, कभी भक्ति मार्ग में सोचा था ऐसे भगवान हमसे शिव जयंती मनाने आएंगे और हम साकार में शिव बाप से शिव जयंती मनाएंगे। जो मन चित्त में भी नहीं था वो हो रहा है, और भाग भाग कर पहुंचते भी हैं बच्चे।
बाप भी चारों ओर के बच्चों को देख हर्षित होते हैं। वाह शालिग्राम बच्चे वाह, वाह साकार रूप स्वरूपधारी, होवनहार फरिश्ता सो देवता बच्चे वाह। है ना, बाबा आज हमें बच्चों के लिए वाह वाह के गीत किस महिमा से गा रहे हैं। वाह शालिग्राम बच्चे वाह, वाह साकार स्वरूपधारी, होवनहार फरिश्ता सो देवता बच्चे वाह। <coughs> बाबा तो हमें वर्तमान की भी बधाई दे रहे हैं, तो फरिश्ता स्वरूप और भविष्य देवता स्वरूप की भी बधाई दे रहे हैं। भक्त बच्चों और आप ज्ञानी तो आत्मा बच्चों में कितना अंतर है। भक्त भावना का अल्पकाल का फल पाकर खुश हो जाते हैं, है ना। भक्तों को तो बस कुछ साक्षात्कार हुआ, कुछ हुआ तो उसी में ही खुश हो जाते, वाह वाह के गीत गाते रहते हैं। और आप ज्ञानी तो आत्माएँ बच्चे थोड़ा सा अल्पकाल का फल नहीं पाते, लेकिन बाप से पूरा वर्षा लेकर वर्षे के अधिकारी बन जाते हो। सोचो, वो तो जैसे बाबा कहते ना, हाँ चने, है ना, वो तो भक्ति में चने खाते और यहाँ तो हम बच्चे माल खाते। तो बाबा कहते यहाँ तो बाबा बच्चों को अल्पकाल का नहीं, संपूर्ण वर्षे का अधिकारी बना देते। तो बाबा कहते कि अल्पकाल का फल नहीं पाते कोई थोड़ा सा, लेकिन बाप से पूरा वर्षा लेकर वर्षे के अधिकारी बन जाते हो। तो भक्त आत्माएँ और ज्ञानी तो आत्मा बच्चों में कितना अंतर है। और खास शिव जयंती के दिन तो देखो भक्त आत्माएँ भी सब भगवान के मंदिर पहुँची हैं और हम बच्चे भी बाबा के पास साकार में मिलन मनाने पहुँचते हैं। तो बाबा कहते वो अंतर बिल्कुल स्पष्ट हो जाता। मनाते भक्त भी हैं और मनाते आप भी हैं, लेकिन मनाने में कितना अंतर है, है ना। वो तो मनाते हैं लेकिन मनाने में पुकारते हैं, है ना, आह्वान करते हैं। और हम तो सच में बाबा से जैसे मिलन मनाकर अतीन्द्रिय सुख का अनुभव, वर्षे के अधिकार का अनुभव करते हैं। शिव जयंती मनाने आए हो ना, भाग भाग कर आए हो, कोई अमेरिका से, कोई लंदन से, कोई ऑस्ट्रेलिया से, कोई एशिया से, कितना स्नेह से आकर पहुँचे हैं, है ना। बाबा कहते बच्चे भी चारों तरफ से भाग भाग कर पहुँचे हैं शिव जयंती मनाने।
तो बाप दादा, बाप की जयंती साथ में बच्चों की भी जयंती है, तो बाप के साथ बच्चों के भी जयंती की मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। क्योंकि अकेला बाप इस साकार दुनिया में सिवाय बच्चों के कोई भी कार्य कर नहीं सकता। ये भी बाबा के कितने स्नेह के मीठे बोल हैं कि अकेला बाप बच्चों के सिवाय कार्य कर नहीं सकता। सर्वशक्तिवान है, लेकिन कितने स्नेह के बोल बाबा बोलते कि अकेला बाप बच्चों के सिवाय कार्य नहीं करता साकार लोक में। इसीलिए बाबा जब आते हैं तो बाबा की जयंती के साथ साथ बच्चों की भी जयंती है, क्योंकि बाबा तो लक्ष्य से आए हैं पुरानी दुनिया को नया बनाने, आत्माओं को दुर्गति से सद्गति में ले जाने। तो उसके लिए बाबा कहते हैं मैं आते ही पहले अपने हैंड्स तैयार करता हूँ, तो मेरे बच्चे, तो मैं और मेरे बच्चे दोनों की जयंती एक ही है। इतना बच्चों से प्यार है ना, ये बाबा का प्यार है कि बाबा हमारे सिवाय कार्य नहीं करते, कार्य खुद करते, भाग्य हमारा बनवाते। अकेला कर ही नहीं सकता। पहले बच्चों को निमित्त बनाते, फिर बैकबोन होकर व कंबाइंड होकर, करावनहार होकर निमित्त बच्चों से कार्य कराते हैं। सोचो बैकबोन क्या होता है, बैकबोन्स का ही तो सारा आधार होता है। तो बाबा करावनहार है, बाबा बैकबोन है, लेकिन बच्चों को निमित्त बनाकर कराते हैं। ये भी देखो बाप क्या होता है, चाहता है बच्चे का भाग्य बने, तो सब कुछ बाबा करते हैं लेकिन बच्चों को सामने रखते हैं। साकार दुनिया में अकेला बच्चों के बिना नहीं पसंद करता। बाबा ने अभी कुछ दिन पहले भी कहा ना, तुम मेरे बच्चे मेरे घर का श्रृंगार हो, तुम्हारे बिना, है ना, तुम्हारा मुखड़ा देखे बिना भी बाबा का दिल नहीं लगता। निराकारी दुनिया में तो आप बच्चे बाप को अकेला छोड़कर चले जाते हो, है ना। जब पाठ शुरू होता है तो बाबा वहाँ और हम यहाँ, बाप की आज्ञा से ही जाते हो, लेकिन साकार दुनिया में बाप बच्चों के बिना रह नहीं सकता। बच्चे तो पूरा कल्प ही बाप के बिना रहते हैं यहाँ, लेकिन बाबा जब साकार लोक में आते तो एकदम आते ही बच्चों के साथ हो जाते। बच्चे ज़रूर साथ चाहिए, बच्चों का भी वायदा है साथ रहेंगे, साथ चलेंगे। हाँ पक्का है ना? चलो अपना वायदा तो याद दिलाओ बच्चे, हम साथ रहेंगे, हम साथ चलेंगे बाबा आपके।
सिर्फ निराकार दुनिया तक, बाबा कहते हैं साथ भी कहाँ तक चलेंगे? बाबा तो हमारे साथ सतयुग नहीं आएंगे, हम तो सतयुग में भी चलेंगे। तो बाबा कहते हैं निराकारी दुनिया तक साथ चलेंगे। बाप दादा देख रहे थे कि सभी बच्चों को बाप की जयंती मनाने का कितना उमंग उत्साह है। तो बाप भी देखो बच्चों के स्नेह में आपके साथ साकार शरीर का लोन लेकर पहुंच गए हैं। बच्चे पहुंचे हैं तो बाबा भी है ना, ब्रह्मा बाबा का तन लेकर, गुलजार दादी का तन का आधार लेकर, क्योंकि ब्रह्मा बाबा का अव्यक्त पाठ बाप दादा कंबाइंड होकर और फिर गुलजार दादी का साकार तन लेकर पहुंच जाते। इसको कहते हैं अलौकिक प्यार, क्योंकि प्यार वाले के पास पहुंचने की खींच होती है। बच्चे बाप के बिना नहीं रह सकते और बाप बच्चों के बिना नहीं रह सकते। प्यार भी आती है, हाँ, अप, अपना प्यार का सबूत देते हैं। मधुबन पहुंचकर बाबा ने तो इतना प्यार का सबूत दिया है कि परमधाम से बाबा आए हमारे पास और हर बार बाबा ने हमें शिक्षा, समझाने, सावधानी देने के लिए पुरानी दुनिया में साकार तन का आधार लेकर भी हमारे सम्मुख सदा उपस्थित हुए। हमने शिव जयंती पर भीनी भावनाएं भेजी तो बाबा मिलन मनाने आए। लेकिन बच्चे भी क्या ऐसे भाग भाग कर ईश्वरीय घर, ईश्वरीय कार्य में पहुंचते हैं। बाबा कहते मेरा तो बहुत प्यार है, मैं सबूत देता हूँ, पर बच्चे भी उतना ही सबूत देते हैं। तो बाबा कहते प्यार भी आती है और फिर न्यारे भी आती हैं। फिर बाबा के प्यार में विशेषता क्या है? बाबा का जितना प्यार है उतने ही बाबा न्यारे भी हैं। प्यार में अटैचमेंट नहीं है। इसलिए बाप की महिमा ही है न्यारा और प्यारा। बच्चे बाप के लिए बहुत प्रकार के गिफ्ट, चाहे कार्ड, चाहे कोई चीज़ें, चाहे दिल के उमंग के पत्र, जो भी लाए हैं, बाप के पास आज के दिन वतन में सब गिफ्ट का म्यूज़ियम लगा हुआ है, है ना। तो बच्चे तो स्थूल में भी बाबा के लिए बहुत गिफ्ट लेकर जाते, तो सारे गिफ्ट का म्यूज़ियम मधुबन में लगा हुआ है। तो बाबा कहते हैं वो वतन में भी बाबा इमर्ज करते कि अच्छा ये ये गिफ्ट बच्चों ने भेजी है। तो वतन का दृश्य बाबा दिखा रहे हैं। सारा जो गिफ्ट बच्चे लाए हैं उसका पूरा म्यूजियम लगा है।
आपका म्यूजियम है सेवा का और बाप का म्यूजियम है स्नेह का। हम भी यहाँ साकार लोक में म्यूजियम बनाते हैं। कौन से म्यूजियम? जहाँ हम सारे चित्र रखते प्रदर्शनी के, है ना, और वहाँ पर सेवा करते। तो बाबा कहते हैं हमारा सेवा का म्यूजियम है और बाप का है स्नेह का म्यूजियम। बाप के म्यूजियम में क्या क्या है? बच्चों के स्नेह के उद्गार, बच्चों के स्नेह के गिफ्ट बाप के म्यूजियम में पाए जाते हैं। तो जो भी सभी लाए हैं व भेजे हैं, सबका स्नेह संपन्न गिफ्ट बाप के पास अभी भी म्यूजियम लगा हुआ है, जिन्हों को देख देख बाप हर्षाते रहते हैं, है ना। जैसे हम अपने म्यूजियम के द्वारा सेवा करते हैं, बाबा अपने म्यूजियम को देख देख खुश होते हैं। चीज़ बड़ी नहीं है, है ना, क्योंकि बाबा के तो सारे बच्चे ही है ना, गरीब निवास के बच्चे कैसे हैं, तो ऐसी कोई चीज़ तो नहीं है जो भगवान के लिए बड़ी हो जो हम दे सकें। बाबा को अनूचे ते ऊंचा, हम तो इस लोक के हीरे भी दे दें तो वो भी क्या होगी, छोटी ही चीज़ होगी, पत्थर ही हुआ। तो बाबा कहते चीज़ बड़ी नहीं है, लेकिन जब चीज़ में स्नेह भर जाता है तो छोटी चीज़ भी बहुत महान बन जाती है। तो बाबा कहते बाबा तो हर गिफ्ट में बच्चों का जो प्यार समाया हुआ है, स्नेह समाया हुआ है, उसको अनुभव कर हर्षित होते हैं। तो बाप दादा चीज़ को नहीं देखते हैं, कागज़ के कार्ड को या पत्र को नहीं देखते, लेकिन उसमें समाये हुए दिल के स्नेह को देखते हैं। इसलिए कहा कि बाप के पास स्नेह का म्यूजियम है। ऐसा म्यूजियम आपके वर्ल्ड में तो नहीं है। स्नेह का म्यूजियम, सोचो, हाँ, हाँ, कितनी रमणीक बात है। स्नेह का म्यूजियम इस दुनिया में तो कहीं नहीं है। बाबा के वतन में स्नेह का म्यूजियम है। है ऐसा म्यूजियम? नहीं है। जब बाप एक एक प्यार के गिफ्ट को देखते हैं तो देखते ही बच्चे की सूरत उसमें दिखाई देती है, है ना। गिफ्ट देखते हैं तो गिफ्ट में क्या दिखता है? बच्चे की प्यार भरी सूरत, बच्चे का स्नेह। ऐसा कैमरा है आपके पास? हाँ, बाबा कहते हैं ना हमारे पास ऐसी म्यूजियम है, ना ऐसा कैमरा है कि किसी चीज़ में जो स्नेह समाया है उसको देख सके। गिफ्ट को देखते हुए बाप दादा को एक शुभ संकल्प उठा। अब बाबा को जब शुभ संकल्प उठते हैं तो बच्चों को क्या करना होता है? उसका स्वरूप बनना होता है। तो बाबा को आज एक शुभ संकल्प उठा है।
है ना, बताएं, है ना, बताएंगे तो फिर हम बच्चों को कार्य में लगना है, उसको प्रैक्टिकल कर कर दिखाना है। तो बाबा कहते करना पड़ेगा, अगर बाबा ने बताया तो करना पड़ेगा। करेंगे, तैयार है, सोचना नहीं, है ना। बाबा कहते बाबा ने कहा और बच्चे ने किया, ये हमारा बाबा के साथ एग्रीमेंट है। तो हर एक बच्चा तैयार है, बाबा का शुभ संकल्प जानकर हमें उसे कार्य में लगाना है। बाप दादा को संकल्प उठा, ये गिफ्ट तो बाप के पास पहुंच गई, लेकिन साथ में बाप दादा को एक और भी गिफ्ट चाहिए। आप लोगों की गिफ्ट बहुत अच्छी है, लेकिन बाप दादा को और भी चाहिए, तो देंगे ना वो गिफ्ट, तो देंगे गिफ्ट। वैसे भी ये जो यादगार मनाते हैं शिव जयंती, अर्थात कुछ न कुछ अर्पण करते हैं, बलिहार जाते हैं। बाबा कहते भक्ति मार्ग में भी जब बाबा के अवतरण का यादगार मनाते हैं, शिव जयंती मनाते हैं, तो वहाँ भी रिवाज क्या है, बलिहार जाना, कुछ न कुछ अर्पण करने का। तो बाप दादा ने सोचा बलिहार तो सब बच्चे गए हैं, बलिहार हो गए हैं या अभी थोड़ा-थोड़ा अपने पास संभाल कर रखना है, क्या कहेंगे? सब बच्चे बलिहार हो गए हैं कि अभी थोड़ा-थोड़ा? हाँ बिल्कुल बाबा पर न्योछावर नहीं गए हैं, कुछ ना कुछ संभाल कर रखा है। ऐसा तो नहीं कोई विकार संभाल कर रखा है, कुछ तन मन धन ऐसा रखा है कि ये ईश्वरीय कार्य के लिए नहीं, ये मेरे लिए है, ऐसा तो कुछ नहीं रखा ना। बलिहार गए हैं ना, पूरा मेरे को तेरा किया है ना। तो बाबा कहते हैं आज के दिन व्रत भी लेते हैं। तो बाप दादा को संकल्प आया कि बच्चे जो कभी-कभी थोड़ा सा चलते चलते थक जाते हैं, मेहनत बहुत महसूस करते हैं या निरंतर योग लगाना मुश्किल अनुभव करते हैं, है ना। बच्चों के आज बच्चों की सीरत में सूरत में क्या नज़र आता है कि बच्चे कभी थक जाते हैं, मेहनत महसूस करते हैं या निरंतर योग लगाने में थक जाते हैं। तो बाबा कहते हैं फिर सोचते हैं हो तो जाएगा, बाप को दिलासा भी देते हैं, आप फिक्र नहीं करो, हो जाएगा, है ना। आप सोचो, दृश्य सोचो, विचार करो कि जो बच्चा है वो मेहनत कर रहा है और बाप को दिलासा दे रहा है कि आप फिक्र नहीं करो, मैं कर लूँगा, हो जाएगा। तो बाप को ऐसा दृश्य देखकर अच्छा तो नहीं लगेगा ना। बाप तो बच्चों को मेहनत मुक्त देखना चाहते हैं।
लेकिन बाप दादा को बच्चों की थकावट व अकेलापन या कभी-कभी कोई कोई थोड़ा सा दिल शिकस्त भी हो जाते हैं, पता नहीं हमारा भाग्य है या नहीं है, कभी-कभी ऐसा सोचते हैं तो ये बाप को अच्छा नहीं लगता है। तीन बातें बाबा कहते हैं, जब बच्चों के अंदर थकावट दिखती, अकेलापन दिखता कि अकेले स्ट्रगल कर रहे हैं, और तीसरा कभी ऐसे दिल शिकस्त भी हो जाते हैं कि पता नहीं हमारा भाग्य है या नहीं। तो बाबा कहते हैं ये बात बाप को अच्छी नहीं लगती। सबसे ज़्यादा बाप को बच्चों की मेहनत अच्छी नहीं लगती, किसी लौकिक बाप को भी नहीं अच्छी लगती। तो ये तो फिर परम पिता है, बच्चों की मेहनत बाप को अच्छी नहीं लगती। बच्चे तकदीर बनाए बाप को होना है, इसीलिए तो बाप परमधाम से आकर हमें सहज ज्ञान सहज राजयोग सिखाते हैं, है ना। भक्ति मार्ग के धक्कों से छुड़ाते हैं, मेहनत से छुड़ाते हैं। कितना सहज विधि से बाबा हमें सतयुग का वर्षा दिलाते हैं। उसमें भी मेहनत होती है तो फिर बाबा को अच्छा नहीं लगता। मालिक और मेहनत, बाप के भी बालक सो मालिक है। बाबा कहते हैं आप तो मेरे बालक भी मालिक हो, है ना। बाबा कहते हैं मैं तो मेरे भी मालिक हो आप तो, भगवान के भी मालिक, और फिर मेहनत करें तो अच्छा लगेगा, सुनना भी अच्छा नहीं लगता। तो बाप को संकल्प आया कि बच्चे बर्थडे की गिफ्ट तो ज़रूर देते ही हैं, तो क्यों नहीं आज के दिन सभी बच्चे ये गिफ्ट के रूप में दें, है ना। क्या दें? अपनी मेहनत मुक्त होने की अवस्था। वो स्थूल गिफ्ट जो दी वो तो वतन में इमर्ज हो गई, लेकिन निराकारी दुनिया में तो ये गिफ्ट इमर्ज नहीं होगी। स्थूल गिफ्ट तो निराकारी दुनिया में नहीं इमर्ज होगी, लेकिन बच्चों की लाइट अवस्था है ना, बिल्कुल मेहनत मुक्त अवस्था, वो तो निराकारी दुनिया में इमर्ज होगी। वहाँ तो संकल्प की गिफ्ट पहुँचते हैं। तो बाप को संकल्प आया कि आज के दिन सब बच्चों से गिफ्ट लेनी है, एक ऐसा संकल्प जो मुझे निराकारी दुनिया में पहुँचे। तो गिफ्ट देंगे या देकर फिर वहाँ जाकर वापस ले लेंगे? हाँ, बाबा कहते हैं कई ऐसे हैं मधुबन में गिफ्ट देंगे और फिर वहाँ जाकर वैसा का वैसा, और पूछो तो कहेंगे वहाँ वायुमंडल अलग था ना, यहाँ तो अलग है। कहेंगे मधुबन का मधुबन में रहा और अपने देश में अपना देश है, ऐसे तो नहीं करेंगे ना। बच्चे बड़े चतुर हो गए हैं, है ना। कहेंगे वो तो वहाँ गिफ्ट दी थी ना, यहाँ थोड़ी। <laughs> बाप को कहते हैं कि हम चाहते तो नहीं हैं वापस आए, लेकिन आ जाती है। बाबा को भी कहते हैं हमने नहीं परमिशन दी, लेकिन ये जो हाँ, सारी मेहनत है ये वापस आ जाती है। थकावट, मेहनत, दिल शिकस्त पना, ये सारी माया वापस आ जाती है। आ जाती है तो आप स्वीकार क्यों करते हो? बाबा कहते हैं माया आती है तो उसको विदाई देनी है ना, उसको स्वीकार क्यों करते हो? आ जाती है ये राइट है, क्योंकि माया का काम है आना। लेकिन कोई चीज़ आपको पसंद नहीं है और कोई ज़बरदस्ती भी दे तो आप लेंगे या वापस दे देंगे? वापस देंगे ना, तो स्वीकार क्यों करते हो? माया तो वापस लाएगी, लेकिन आप स्वीकार नहीं करो। तो मेहनत के, थकावट के, अकेलेपन के, दिल शिकस्त पने के कई प्रकार के संकल्प और भावनाएं माया जो है वो लाएगी, लेकिन हमें उसे स्वीकार नहीं करना है। तो बाबा कहते ऐसी हिम्मत है कि माया के लिए बिल्कुल दरवाज़ा बंद कर दे, सोच कर कहो। फिर वहाँ जाकर नहीं कहना बाबा क्या करूँ, चाहते नहीं है लेकिन हो गया। ऐसे पत्र तो नहीं लिखेंगे, ऐसे पत्र सर्वशक्तिवान के बच्चे लिखेंगे, नहीं चाहते थे पर हो गया। फिर क्या शक्ति है हम बच्चों की? आपकी हिम्मत और बाप की मदद। बाबा कहते हैं बच्चे पहले ही हार मान जाएं कि माया आ जाती है, माया आ जाती है, क्या करें क्या करें, तो फिर इसका मतलब बच्चों ने ही घुटने टेक दिए। तो जब बच्चे हिम्मत ही नहीं दिखाते तो बाप मदद कैसे करें? लेकिन अगर बच्चे हिम्मत दिखाएं कि मुझे मायाजीत बनना ही है, तो फिर बाप भी मदद करेंगे। हिम्मत कम नहीं करना, फिर देखो बाप की मदद मिलती है या नहीं। सभी को अनुभव भी है कि हिम्मत रखने से बाप की मदद समय पर मिलती है और मिलनी ही है, गारंटी है। पक्का सभी अनुभवी बैठे हैं कि जब भी हमने हिम्मत रखी बाबा ने मदद की है और बाबा कहते भविष्य में भी करेंगे, ये गारंटी है। हिम्मत आपकी, मदद बाप की। तो संकल्प क्या हुआ? हाँ, चेहरे देख रहे हैं हिम्मत है या नहीं है। हिम्मत वाले तो हो, क्योंकि अगर हिम्मत नहीं होती तो बाप के बनते नहीं। तो बच्चों की हिम्मत तो है, लेकिन वो मर्ज ना हो जाए, इमर्ज रूप में हिम्मत रहे। बन गए, इससे सिद्ध होता है कि हिम्मत है। सिर्फ छोटी सी बात करते हो कि समय पर हिम्मत को थोड़ा सा भूल जाते हो।
जब कुछ हो जाता है ना तो पीछे हिम्मत व मदद याद आती है। समय पर सब शक्तियाँ समय प्रमाण यूज़ करना, इसको कहा जाता है ज्ञानी तो आत्मा, योगी तो आत्मा। बाबा कहते हैं बच्चों को बाबा ने हिम्मत भी दी है, सर्वशक्तियाँ भी दी हैं, ज्ञान की पॉइंट्स दी हैं, गुण गुण दिए हैं। क्यों दिए हैं? ताकि हम मायाजीत बन सके। लेकिन उन बातों को यूज़ ना करें तो ज्ञानी तो आत्मा, योगी तो आत्मा कहलाएंगे। माया ने तीर फेंका तो क्या हमारे पास ज्ञान का तीर नहीं है, योग का तीर नहीं है? हम माया को नहीं लगा सकते। हम सर्वशक्तियों से संपन्न नहीं है क्या जो घायल हो जाते? लेकिन बाबा कहते हैं जब समय पर यूज़ ही नहीं करेंगे, बाबा ने जो ज्ञान गुण शक्तियाँ दिए हैं तो फिर उसको क्या कहेंगे? ज्ञानी तो आत्मा, योगी तो आत्मा कहेंगे। बाप दादा को एक बात की बहुत खुशी है, पता है किस बात की? बोलो। हाँ, तो बहुतों ने सुनाया। तो बाबा कहते सब ठीक बोल रहे हो, लेकिन बाप का संकल्प और है। आप बहुत गुह्य सुना रहे हो, नॉलेजफुल हो गए हो ना। बाबा कहते बच्चे तो बड़ी बड़ी बातें सुना रहे हैं। बाप दादा खुश हो रहे थे कि कई बच्चों ने पत्र और चिटकी लिखी है कि हम 108 में आएंगे। बहुत चिटकियाँ आई हैं। हाँ, तो जिन्होंने भी ये चिटकी भेजी है तो बाबा हमारी चिटकी पर बहुत खुश है। भेजते हैं ना मधुबन, जब खुद स्वयं जाते हैं या ग्रुप जाते हैं तो उनके साथ चिटकी भी भेजते हैं, गिफ्ट भी भेजते हैं, पत्र भी भेजते हैं। तो बाबा कहते हैं वो जो चिटकी भेजी है किसी ने संकल्प की कि 108 में हम ज़रूर आएंगे, तो उन चिटकियों को देखकर बाबा बड़े खुश हो रहे हैं। बाप दादा ने सोचा जब इतने 108 में आएंगे तो 108 की माला 5 लड़ियों की बनानी पड़ेगी। बाबा कहते मेरे बहुत बच्चे 108 के लिए तैयार हो रहे हैं। तो 5, 6, 7, 8 लड़ियों की माला बनाए ना। बाबा कहते बना देना, आप तैयार तो हो। जिन्होंने संकल्प किया है, लक्ष्य रखा है, बहुत अच्छा है, लेकिन सिर्फ इस संकल्प को बीच-बीच में दृढ़ करते रहना। बाबा ने कहा ना, बाबा ने हर शक्ति दी है, दृढ़ता की भी शक्ति दी, उसको यूज़ करना है। श्रेष्ठ संकल्प किया है कि 108 में आएंगे, लेकिन उस संकल्प को बीच-बीच में दृढ़ता का पानी देना। कोई भी बीज बोते हैं, पानी ना दें तो क्या होगा, उससे कुछ भी प्रस्फुटित नहीं होगा। तो बाबा कहते हैं ये जो संकल्प है हम 108 में आएंगे ही, इसको दृढ़ता का पानी देना, ढीला नहीं करना। ऐसे तो नहीं कहेंगे माया आ गई, अब पता नहीं आएंगे या नहीं, है ना। कई ऐसे भी हैं, आज कहेंगे 108 में आएंगे, फिर कहेंगे पता नहीं आएंगे या नहीं।
पता नहीं पता नहीं नहीं करना। बाबा कहते यही पता नहीं पता नहीं, यही माया का द्वार है। तो बाबा कहते बच्चों की जो मेहनत की अवस्था बनती, थकावट आती, उस सब का द्वार क्या है? अपने ही संकल्प। तो उन संकल्पों में कमज़ोरी नहीं लाना, पता नहीं पता नहीं वाले शब्द नहीं कहना, पता कर लिया आना ही है, दृढ़ता का ठप्पा लगाते रहना। हाँ मुझे आना ही है, कुछ भी हो जाए मेरा निश्चय अटल है, अखंड है। ऐसा अटल अखंड निश्चय है, ऐसा अटल अखंड निश्चय है कि कुछ भी हो जाए आना ही है। या सोचते हैं कि बाबा चाहेंगे तो आ जाएंगे, कई ऐसे कहते, या बाबा मदद करेंगे, बाबा परिस्थितियां अनुकूल बनाएंगे तो आ जाएंगे। नहीं, कुछ भी हो जाए हम सर्वशक्तिवान की संतान हर बात को पार कर कर दृढ़ता से आगे बढ़ते 108 में पहुंचेंगे। तो माया को हिलाने के लिए भेजें, बाबा कहते हैं अगर बच्चे पक्के हैं तो माया को हिलाने के लिए भेजें। नहीं, डरते हो। <laughs> माया आपसे डरती है और आप माया से डरते हो। माया अपने दरवाजे देखती है, यहाँ खुला हुआ है, यहाँ खुला हुआ है, ढूंढती रहती है, है ना। और जब आत्मा जो है वो अपनी सर्व शक्तियों गुणों को इमर्ज करके नहीं बैठी है, तो इसका मतलब दरवाज़ा जो है वो खुला हुआ है, तभी माया प्रवेश करती है। तो बाबा कहते हैं आप घबराते क्यों हो, माया कुछ नहीं है ना। बाबा ने पिछली बार कहा है ना, माया तो मरी हुई चींटी है, लेकिन आप मरी हुई चींटी को घबराते हो तो मरी हुई चींटी भी शेर का रूप ले लेती है। कुछ नहीं कहो तो कुछ नहीं हो जाएगी। आ नहीं सकती, आ नहीं सकती तो आ नहीं सकती। और कहेंगे आ जाएगी, आ जाएगी तो आ जाएगी। जो हम बच्चे संकल्प करेंगे वही होगा। क्या करें? तो माया का दरवाज़ा खोला, आह्वान किया। क्या करें, कैसे करें, ये सारे कमज़ोर संकल्प, माया का दरवाज़ा खोलना, आह्वान करना हुआ। तो अच्छी बात है कि बहुत बच्चों ने 108 में आने की प्रॉमिस किया है, किया है ना। हाँ, जिन्होंने किया, कहा है कि हम 108 में आएंगे, वो लंबा हाथ उठाओ, उठाओ भाई सभी जिन्होंने 108 में आने की प्रॉमिस करके बाबा को लिख के दिया है, तो वो लंबा हाथ उठाओ।
अच्छी तरह से ड्रिल करो। बहुत बाबा कहते बहुत अच्छा, मुबारक हो। ये नहीं सोचो कि 108 में कितने आएंगे, हम कहाँ आएंगे, ये नहीं सोचो। पहले ही गिनती करने लग जाते हैं। दादी आएंगी, दीदी आएंगी, फिर दादे भी आएंगे, एडवांस पार्टी वाले भी आएंगे, सबकी माला बनाने बैठ जाते हैं, है ना। ये आएंगे, वो आएंगे, फिर अपने आप ही हम कहाँ आएंगे, हमारा तो नंबर ही नहीं आएगा, हमारा नंबर आएगा या नहीं पता नहीं। बाप दादा ने कहा कि बाप दादा आठ दस लड़ों की माला बना देंगे। बाबा कहते आप आने की तैयारी करो, जगह नहीं होगी ना, बाबा एक्स्ट्रा लड़ियाँ लगा देंगे। इसलिए आप ये चिंता नहीं करो, आप तैयार हो, आपके लिए गद्दी बाबा रेडी करेंगे। <laughs> औरों को नहीं देखो, आपको नंबर मिल ही जाना है, ये बाप की गारंटी है। आप किनारा नहीं करना, माला के बीच में धागा खाली नहीं करना। बाबा कहते हैं आपका स्थान बना हुआ है ना, आप तैयार नहीं होंगे तो माला का दाना का जगह वो रिक्त रह जाएगी, वो धागा खाली रह जाएगा। एक दाना बीच से टूट जाए, निकल जाए तो माला अच्छी नहीं लगेगी। सिर्फ ये नहीं करना, बाकी बाबा की गारंटी है आप ज़रूर आएंगे। आज तो मनाने आए हैं, मुरली चलाने थोड़ी आए हैं। तो और भी, और जो भी हो वो माला में आ जाओ। बाबा कहते बाकी जिन्होंने संकल्प नहीं भी किया वो भी अभी संकल्प करके तैयार हो जाओ। 108 की माला में सबको वेलकम है। ये तो भक्ति मार्ग वालों ने 108 की माला बना दी। बाप दादा तो कितनी भी बढ़ा सकता है, सिर्फ इसमें गिफ्ट तो बाप ज़रूर लेगा, गिफ्ट को नहीं छोड़ेगा, है ना। जब गिफ्ट देंगे तभी तो माला का दाना बनेंगे। छोटी सी गिफ्ट है, कोई बड़ी नहीं है, क्योंकि बाप ने सभी बच्चों का छः मास का चार्ट देखा तो क्या देखा, अगर कोई भी बच्चे थोड़ा भी ऊपर नीचे होते हैं, अचल से हलचल में आते हैं, तो उसका कारण सिर्फ तीन बातें मुख्य हैं। वही तीन बातें भिन्न भिन्न समस्या या परिस्थिति बनकर आती हैं, है ना। तीन बातों में बच्चे भूल करते हैं और वही भूल द्वार बनती है समस्या का, परिस्थिति का, माया का। वो तीन बातें क्या हैं, छः मास के चार्ट देखकर बाबा बता रहे हैं। पहली बात, अशुभ व व्यर्थ सोचना। दूसरा, अशुभ व व्यर्थ बोलना और अशुभ व व्यर्थ करना। ये तीन बातों में बच्चे भूल करते हैं।
सोचना, बोलना और करना, इसमें टाइम वेस्ट बहुत होता है। अभी विकर्म कम होते हैं, व्यर्थ ज़्यादा होते हैं। व्यर्थ का तूफान हिला देता है और पहले सोच में आता है, फिर बोल में आता है, फिर कर्म में आता है। व्यर्थ जैसे ही आता है, व्यर्थ का की भाषा क्या है? क्या, क्यों, कब, कैसे, कौन, कहाँ, पता नहीं, होगा या नहीं, ऐसे जो व्यर्थ संकल्प आते हैं ना, पता नहीं, पता नहीं, ये सारे संकल्प स्थिति को हिला देते हैं। पहले संकल्प में हिलते हैं, फिर वाणी भी ऐसे ही चलने लगती है और फिर कर्मों में भी ढीले हो जाते हैं। और रिजल्ट में देखा तो किसी का बोल और कर्म में नहीं आता, लेकिन सोचने में बहुत आता है। जो समय बनाने का है वो सोचने में बीत जाता है, है ना। जो वैसे संकल्प से सृष्टि बनती है, लेकिन व्यर्थ संकल्प सोचने में टाइम वेस्ट कर रहे हैं बच्चे। तो बाप दादा आज ये तीन बातें, सोचना, बोलना और करना, इनकी गिफ्ट सभी से लेना चाहते हैं, है ना। ना अशुभ और व्यर्थ सोचना, न बोलना, न करना, ये गिफ्ट आज बाबा को देनी है और ये गिफ्ट ज़रूर देनी है। ये बहुत ज़रूरी गिफ्ट है, है ना। बाबा कहते हैं मैं तो तुमसे गिफ्ट भी वो लेता हूँ जो तुम्हारे फ़ायदे की हो। तो ये हर एक संकल्प करे दृढ़, है ना, दो ए, बीस सेकंड तीस सेकंड लगाकर बाबा को अच्छी तरह से ये गिफ्ट दे कि बाबा आज से अशुभ और व्यर्थ सोचना, बोलना, करना ये आपको दे दिया, अब वापस नहीं लेंगे। तैयार है? जिन्होंने दे दी वो हाथ उठाओ, अभी अभी दे दी हाथ उठाओ। हाथ का वीडियो अच्छी तरह से एक एक साइड का निकालो। बाबा कहते अच्छी तरह से सबका वीडियो आना चाहिए जिन्होंने भी दे दी। बड़ा हाथ उठाओ, ड्रिल नहीं करते हो इसलिए मोटे हो जाते हो। <laughs> बाबा कहते हैं बड़ा हाथ नहीं उठ रहा है, ड्रिल नहीं कर रहे हो। अच्छा, सभी ने ये दे दिया, वापस नहीं लेना, है ना। बाबा कहते हैं दी हुई चीज़ अब वापस नहीं लेना। बाबा को दे दिया ये दृढ़ संकल्प कि न व्यर्थ और अशुभ सोचना, न बोलना, न करना, तो अब वापस नहीं लेना। ये नहीं कहना कि मुख से निकल गया क्या करें, मुख पर दृढ़ संकल्प का बटन लगा दो, दृढ़ संकल्प का बटन लगाओ। दृढ़ संकल्प का बटन तो है ना, क्योंकि बाबा ने कहा दिया सब कुछ है, सारे बटन, लेकिन ज्ञानी योगी तो आत्मा कौन जो समय पर उपयोग करे।
क्योंकि बाप दादा को बच्चों से प्यार है ना, तो प्यार की निशानी है, प्यार वाले की मेहनत देख नहीं सकते। हाँ, अब खुद ही रचना रचते हैं और फिर अपनी ही रची हुई रचना में फंस जाते हैं। संकल्प से, बोल से, कर्म से अपनी सृष्टि खुद बना रहे हैं और फिर वो जो व्यर्थ और अशुभ की सृष्टि बनाते हैं उसमें खुद ही थकते हैं, खुद ही परेशान होते हैं। तो बाबा कहते हैं ऐसी रचना क्यों रचनी है हम बच्चों को जिसमें हम खुद ही परेशान होते। बाप दादा तो उस समय यही सोचते कि बाप दादा साकार में जाकर इनको कुछ बोले, है ना। जब बाबा देखते हैं बच्चों को ऐसी संकल्पों की, बोल की रचना रच, फिर उसमें है ना मेहनत और मुश्किल और थकावट का अनुभव करते, तो बाबा का दिल होता है मैं जाके साकार में इनको अटेंशन दिला कर आऊँ। लेकिन अब तो आकारी निराकारी हैं, तो कैसे जाएं साकार में, है ना। साकार में बाबा होते तो फ़ोन घुमा देते बच्चों को। बिल्कुल सभी मेहनत से दूर मोहब्बत के झूले में झूलते रहो। जब मोहब्बत के झूले में झूलते रहेंगे तो मेहनत समाप्त हो जाएगी। बाबा कहते सदा बाबा के वरदानों को, दुआओं को, प्यार को अनुभव करते आगे बढ़ो। कभी भी संकल्प में भी कोई व्यर्थ या अशुभ संकल्प ना आए। सदा बाबा का वरदानी हस्त, बाबा की मोहब्बत के झूले में झूलता स्वयं को अनुभव करो। मेहनत को ख़त्म करें, ख़त्म करें नहीं सोचो, सिर्फ मोहब्बत के झूले में बैठ जाओ, मेहनत आप पे ही छूट जाएगी। छोड़ने की कोशिश नहीं करो, बैठने की, झूलने की कोशिश करो। बाबा कहते छोड़ने की कोशिश करते हैं तो सारा संकल्प शक्ति, ध्यान सब उसमें जाता है, वो और ही बढ़ती है। इसलिए बाबा कहते मोहब्बत के झूले में झूलने की कोशिश करो, उसमें बैठने की कोशिश करो। शिव जयंती अर्थात बच्चों के मेहनत समाप्त की जयंती, ठीक है ना। बाप को भी बच्चों पर फेथ है। बाबा कहते मैं बच्चों को जो डायरेक्शन दे रहा हूँ, बच्चे ज़रूर उसको अमल में लाएंगे, फेथ है बाबा को। पता नहीं कैसे कोई कोई किनारा कर लेते हैं जो बाप को भी पता नहीं पड़ता। बाबा कहते कोई कोई बच्चे ऐसे निकल आते हैं जो किनारा कर लेते हैं, वो भी बाबा भी नहीं समझ पाते ऐसे कैसे निकलते हैं। छत्र छाया के अंदर बैठे रहो, है ना। बाबा कहते बच्चे तुम सदा मेरी छत्र छाया के अंदर बैठे रहो। और छत्र छाया के अंदर बैठने की विधि क्या है? जितना श्रीमत पर चलते रहेंगे तो छत्र छाया के अंदर बैठेंगे।
ब्राह्मण जीवन का अर्थ ही है झूलना, माया में नहीं। <laughs> ब्राह्मण जीवन का अर्थ क्या है? झूलना। माया में भी झूलते हैं, लेकिन वो वाला झूलना नहीं, वो तो दुनिया वाले भी झूलते हैं। ब्राह्मण जीवन का अर्थ माना परमात्म प्यार के झूले में झूलना, मोहब्बत के झूले में झूलना। माया भी तो झुलाती है ना। अमृत वेले देखो माया कैसे झुलाती है। जो सूक्ष्म वतन में आने के बजाय, निराकारी दुनिया में आने के बजाय निद्रा लोक में चले जाते। हाँ, निद्रा लोक में चले जाते, न सूक्ष्म वतन जाते न निराकारी दुनिया में, निद्रा लोक पहुंच जाते हैं। माया झुला झुला कर वहाँ पहुंचा देती। कहते योग डबल लाइट बनाता है, लेकिन माथा भारी हो जाता है। अब निद्रा लोक में कोई शक्ति तो नहीं मिलेगी ना, या लाइट तो नहीं बनेंगे। निद्रा लोक में पहुंचे हो योग के नाम पर तो माथा भारी ही होगा। तो माया भी झूला झुलाती है, लेकिन माया के झूले में नहीं झूलना। आधा कल्प तो माया के झूले में खूब झूल कर देखा है ना, क्या मिला? मिला कुछ? थक गए ना। अभी अतीन्द्रिय सुख के झूले में झूलो, खुशी के झूले में झूलो, शक्तियों की अनुभूतियों के झूले में झूलो। बाबा कहते हैं अतीन्द्रिय सुख, हाँ, शक्तियों के, और बाबा कहते हैं खुशी के झूले में झूलो। इतने झूले आपको मिलते हैं। बाबा कहते रोज अमृत वेले बैठ जाओ, कभी अतीन्द्रिय सुख के झूले में। बाबा की वो ज्ञान की पॉइंट्स याद करो जो अतीन्द्रिय सुख के झूले में स्थित करे, कभी खुशी के झूले में, कभी शक्ति के अनुभव में स्थित करने वाली पॉइंट, उसको याद कर और फिर उस अवस्था को बनाओ। तो कितने झूले बाबा ने भिन्न भिन्न वैरायटी झूले दिए हैं, उन झूलों में हमें झूलना है। तो बाबा कहते इतने झूले आपको मिले हैं जो यहाँ के प्रिंस प्रिंसेस को भी नहीं होंगे। चाहे जिस झूले में झूलो, अभी प्रेम के झूले में झूलो, अभी आनंद के झूले में झूलो, अभी ज्ञान के झूले में झूलो। कितने झूले हैं अनगिनत, तो झूले से उतरो नहीं। झूले से जैसे ही उतरते हैं तो क्या होता है, मिट्टी में आ जाते, दे देभान में आ जाते, फिर व्यर्थ और अशुभ चलने लगता। अब बाबा कहते हैं तो लाडले होते हैं ना, तो माँ बाप यही चाहते हैं कि बच्चे का पाँव मिट्टी में नहीं पड़े, या गोदी में हो, या झूले में हो, या गलीचों पे हो।
मिट्टी में पाँव नहीं जाए। लाडले बच्चों के लिए माता पिता की यही शुभ आस होती है। ऐसे होता है ना, तो आप कितने लाडले हो, आप जैसा लाडला कोई है? हम तो ऊंचे ते ऊंचे बाप के लाडले हैं। तो बाबा कहते हैं परमात्म लाडले बच्चे अगर देह भान में आते हैं तो देह क्या है? मिट्टी है ना। देह को क्या कहते हैं? मिट्टी मिट्टी में मिल जाएगी तो मिट्टी है ना। मिट्टी में पाँव क्यों रखते हो? मिट्टी अच्छी लगती है, कई बच्चों को मिट्टी अच्छी लगती है कि मिट्टी खाते भी हैं लौकिक में भी, लेकिन आप नहीं खाना, पाँव भी नहीं रखो। बाबा कहते हैं अब हम बच्चों का टेस्ट रॉयल हो गया है, अब हमें मिट्टी अच्छी नहीं लगती, अब हमें तो झूले में बैठना ही अच्छा लगता है। संकल्प आना अर्थात पाँव रखना। जैसे ही बाबा की छत्र छाया से निकले, पुरानी दुनिया के संकल्पों में गए, व्यर्थ में गए, तो देह भान में आ गए। और फिर माया क्या है? माया सारी हंसी खुशी गायब कर थकावट मेहनत का अनुभव कराने लगती। संकल्प में भी देह भान नहीं आवे। सोचो, याद रखो कि हम कितने लाडले हैं, किसके लाडले हैं। हाँ, विचार करो कितने लाडले हैं, किसके लाडले हैं। कभी विचार करके देखो, रोज़ ये बातें स्मृति में लानी चाहिए कि स्वयं परमात्मा सर्वशक्तिवान हमें अपनी गोद में बिठाते हैं, झूलों में झुलाते हैं, लोरी सुनाते हैं, मुरली सुनाते हैं, ताज़ा भोजन खिलाते हैं, है ना। तो बाबा कहते हैं ऐसे लाडले बच्चे हैं। सतयुग में भी परमात्मा लाडले नहीं होंगे, दिव्य आत्माओं के लाडले होंगे, लेकिन इस समय परमात्मा बाप के लाडले हो। तो बच्चों ने हिम्मत के हाथ से गिफ्ट दी, इसलिए बाप दादा उसकी thanks करते हैं, शुक्रिया, धन्यवाद। दी ना सबने बाबा को गिफ्ट की सिर्फ thanks ले ली। हाँ, तो बाबा तो thanks करते हैं, लेकिन बच्चों ने गिफ्ट दी हिम्मत के हाथ से। अच्छा, चारों ओर के अति अति भाग्यवान बच्चे जो स्वयं शिव बाप से शिव जयंती मना रहे हैं, ऐसे पदम गुणा तो क्या, लेकिन जितना भी ज़्यादा में ज़्यादा कहो वो भी थोड़ा है। ऐसे महान भाग्यवान आत्माएं सदा बाप की आज्ञा पर रहे, हर कदम रखने वाले बाप के स्नेही और समीप आत्माएं, सदा मालिकपन के अचल आसन निवासी, सो भविष्य सिंहासन निवासी श्रेष्ठ आत्माओं को सदा बाप के साथ साथ मौज से मोहब्बत के झूले में झूलते हुए साथ चलने वाले ऐसे बाप दादा के साथी बच्चों को बाप दादा का बर्थडे की मुबारक और याद प्यार स्वीकार हो।
बाप को सभी माँ बाप का सभी मालिकों को नमस्ते। ऐसा बालक सो मालिक बनाने वाले बाबा को भी हम बच्चों का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। वरदान है ब्राह्मण जीवन में सदा मेहनत से मुक्त रहने वाले सर्व प्राप्ति संपन्न भव। बाबा कहते इस ब्राह्मण जीवन में दाता, विधाता और वरदाता तीनों संबंध से इतने संपन्न बन जाते हो जो बिना मेहनत रूहानी मौज में रह सकते हो। जब बाप रूप में बाप के साथ संबंध में आते तो दाता है ना, शिक्षक रूप में बाबा विधाता है और सतगुरु रूप में वरदाता है। तो जब दाता, विधाता और वरदाता तीनों रूपों से बाबा के साथ संबंध में आते तो मेहनत खत्म, सदा रूहानी मौज में रहते हैं। बाप को दाता के रूप में याद करो तो रूहानी अधिकारीपन का नशा रहेगा। शिक्षक के रूप में याद करो तो गॉडली स्टूडेंट हो, इस भाग्य का नशा रहेगा कि स्वयं भगवान के द्वारा पढ़ने वाली मैं मास्टर नॉलेजफुल आत्मा हूँ। और सतगुरु हर कदम में वरदानों से चला रहा है। हर कर्म में श्रेष्ठ मत वरदाना, वरदाता का वरदान है। हम हर कर्म श्रेष्ठ मत श्रीमत पर करते हैं, तो ये वरदाता स्वरूप की स्मृति है। ऐसे सर्व प्राप्तियों से संपन्न रहो तो मेहनत से मुक्त हो जाएंगे। मैं दाता से झोली भरने वाली, वरदाता की डायरेक्शन प्रमाण है ना, नॉलेजफुल होकर कर्म करने वाली और श्रीमत पर कर्म कर श्रेष्ठ भाग्य बनाने वाली वरदानी आत्मा हूँ। जब ये स्मृति में रहता तो मेहनत से मुक्त हो जाते। स्लोगन है, बुद्धि का हल्कापन व महीनता ही सबसे सुंदर पर्सनालिटी है। दुनिया में तो शारीरिक पर्सनालिटी की बात करते हैं, लेकिन जिनकी बुद्धि हल्की और महीन है, जो बुद्धि हल्की और महीन होती वो एकदम बाबा की याद में टिक सकती, क्योंकि बाबा कैसा है, हल्के ते हल्का और महीन ते महीन। तो बाबा कहते हैं जितनी सूक्ष्म बुद्धि, जितनी दिव्य बुद्धि, उतनी दिव्य बुद्धि दाता और सूक्ष्म ते सूक्ष्म अति सूक्ष्म बाप की याद में एकाग्र रहने वाली बुद्धि बनती। और जब बाबा से बुद्धि जुड़ी है, बाबा की याद है, तो फिर हर कर्म ऐसी योग युक्त आत्मा का एक्यूरेट और युक्ति युक्त होता, और ये सबसे बड़ी पर्सनालिटी है।
सूचना है, आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस तीसरा रविवार है। आज साढ़े छः से साढ़े सात बजे शाम सभी भाई बहनें योग अभ्यास में अनुभव करें कि मैं तपस्वी आत्मा बीज रूप शिव बाबा के साथ कल्प वृक्ष की जड़ में विराजमान हूँ। बीज रूप बाबा से सर्व, बीज रूप बाबा से प्राप्त सर्व शक्तियाँ मेरे माध्यम से सारे कल्प वृक्ष व पत्तों रूपी आत्माओं तक पहुँच रही हैं, जिससे हर एक दिव्य शक्तियों का अनुभव कर रहे हैं। तो आज शाम को ये अभ्यास करेंगे। अच्छा, ओम शांति।